Hello everyone, आज की पिक कार्ड रीडिंग का टॉपिक है कि 2023 में आपकी Love life कैसी रहेगी, आपके Love life में कौन से चेंजेस आने वाले हैं। तो अगर आप लोग single है, आपकी लाइफ में कोई है भी नहीं, या फिर अगर आप लोग कमिटेड हो, relationship में हो, married हो, या फिर आपका किसी और के ऊपर क्रश है, या फिर आप किसी पर्सन के बारे में सोच रहे हो और उनके साथ आपका फ्यूचर क्या है ये देखना चाहते हो, तो ये रीडिंग आपके लिए है। Hello, this is holistic healer Vedika Ojha और अगर आप astrology, numerology, tarot card reading में इंटरेस्टेड है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों को मिले और टॉपिक अगर आप लोगों के पसंद का हो तो वो आप तक पहुंच पाए। अगर मेरी वीडियोज़ आप लोगों को अच्छी लगती है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए, इससे मुझे इंस्पिरेशन मिलती है, साथ ही आप लोगों को समझने में आसानी भी होती है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए और मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बनिए। अगर आप लोगों को कोई कन्फ्यूजन है या फिर आप लोगों के कोई सजेशंस है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मेरे साथ शेयर कर सकते हो। आप लोगों के साथ इंटरेक्शन करना मुझे बहुत अच्छा लगता है। जो लोग पिक कार्ड रीडिंग के लिए नए हैं उन लोगों के लिए मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ। यहाँ पे मैं तीन ग्रुप्स बनाने वाली हूँ। ग्रुप्स का डिवीजन आप लोगों की सिचुएशन के अकॉर्डिंग होने वाला है, तो आप लोगों ने अपनी सिचुएशन को चुनना है और उसी के अकॉर्डिंग अपने ग्रुप को चुनना है। ध्यान रहे कि आप कार्ड्स को नहीं चुनते हो, कार्ड्स आपको चुनते हैं, इसलिए अपने intuition पर ट्रस्ट रखिए। आप लोगों के लिए जो रीडिंग बनी है वो आप तक पहुंचती ज़रूर है, इसका ध्यान आप लोग रखिए। तो सबसे पहले कार्ड शफलिंग और group division कर लेते हैं। अगर आपका किसी के ऊपर क्रश है या फिर कोई पर्सन आपके जहन में है और आप अक्सर उनके बारे में सोच रहे हो और ये जानना चाहते हो कि उनके साथ आपका फ्यूचर क्या है, 2023 में बात आगे बढ़ सकती है कि यहीं ख़त्म हो सकती है, तो अगर आप ये जानना चाहते हो तो आप लोग group 1 में आते हो।
अगर आपके लाइफ में कोई है भी नहीं और आपके दिमाग में भी कोई नहीं है, यानी ना तो आपका किसी के ऊपर क्रश है, ना आप किसी relationship में हो, तो आप लोग group 2 में आते हो। अगर आप लोग किसी के साथ relationship में हो या फिर आप लोग married हो या फिर ऑलरेडी आपके लाइफ में कोई है, तो आप लोग group 3 में आते हो। तो आप लोग अपनी सिचुएशन के अकॉर्डिंग अपने ग्रुप को चुन लीजिए। पूरी पॉजिटिविटी के साथ group 1 की रीडिंग को स्टार्ट करते हैं और group 2 और group 3 आपसे मैं मिलती हूँ आपके टाइम स्टैम्प पर। हेलो group 1, तो आइए देखते हैं कि आप जिनके बारे में सोच रहे हो उनके साथ आपका फ्यूचर क्या है। 2023 में आप लोगों के रिश्ते में क्या चेंजेस आने वाले हैं, आप क्या कुछ एक्सपेक्ट कर सकते हो, क्या ये बात आगे बढ़ सकती है या फिर यहीं ख़त्म हो सकती है, ये सारे सवालों के जवाब आज हम लोग ढूंढने वाले हैं। group 1 के जो लोग हैं, जो किसी के साथ relationship में तो नहीं है लेकिन उनके जहन में कोई बसता है और वो अक्सर उन्हीं के बारे में सोचते हैं, ये आप लोगों का ग्रुप है। तो आप लोगों की रीडिंग को स्टार्ट करते हैं और आप लोगों ने जो कार्ड्स चुने हैं उसे एक एक करके मैं ओपन कर लेती हूँ और आप लोगों की रीडिंग को स्टार्ट करती हूँ। आप लोगों के लिए जो फर्स्ट कार्ड है वो रिन्यूअल का कार्ड है। तो मुझे ऐसे लगता है कि आप लोगों के यूनियन में कुछ एक ब्लॉकेजेस है, कुछ एक इनर वर्क यानी क्लेंजिंग के बाद आप लोगों का रिश्ता जो है वो आगे बढ़ सकता है। और यहाँ पे मुझे एक फैमिली दिख रही है, यानी आप लोग कमिटेड relationship में जा सकते हो, ऐसी एनर्जी भी मुझे यहाँ पे फील हो रही है। दूसरा जो कार्ड है वो वर्ल्ड का कार्ड है जो सक्सेस को रिप्रेजेंट करता है। तो मुझे ऐसे लग रहा है कि आप जिनके बारे में सोच रहे हो वहाँ पे आप लोग ग्रोथ एक्सपेक्ट कर सकते हो, कुछ एक बदलाव एक्सपेक्ट कर सकते हो और होपफुल रह सकते हो। ये एनर्जी मुझे उनके लिए फील हो रही है। तीसरा जो कार्ड है वो स्ट्रेंथ का कार्ड है। तो कुछ एक ऑब्स्टेकल्स वाली एनर्जी भी इस इक्वेशन में रहेगी, आपको कुछ प्रॉब्लम्स का सामना भी करना पड़ सकता है, लेकिन आप उन प्रॉब्लम्स को ओवरकम कर सकते हो अगर आप स्ट्रेंथ से काम लेते हो तो। ये गाइडेंस मुझे यहाँ पे आप लोगों के लिए मिल रहा है। सिक्स ऑफ वाटर का कार्ड यहाँ पे आया है। तो आप जिनके बारे में सोच रहे हो या फिर जिसके ऊपर आपको क्रश है वो आपके सोलमेट होने के चांसेस मुझे यहाँ पे लग रहे हैं, क्योंकि सिक्स ऑफ वाटर का जो कार्ड होता है वो पास्ट से कनेक्टेड वाली एनर्जी को दर्शाता है, यानी आप लोग आपकी प्रीवियस लाइफ से कनेक्टेड हो, यानी आप लोग सोलमेट्स हो, ऐसे दो सोल्स हो जो बार बार रीइंकार्नेट करते रहते हैं, एक दूसरे का साथ ढूंढ ही लेते हैं। वैसा एक हारमोनियस रिश्ता आप लोगों के बीच में है या फिर फ्यूचर में ग्रो हो सकता है, ऐसा मुझे यहाँ पे आप लोगों के लिए फील हो रहा है। तो आप लोगों के लिए बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी आई है और आप लोगों का बॉन्ड बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग तो है ही और फ्यूचर में और ज़्यादा ग्रोथ आप लोगों को मिल सकती है। हाल फिलहाल जितने भी ऑब्स्टेकल्स आप लोग फेस कर रहे हो उनको आप लोग ओवरकम कर सकते हो। ये ओवरऑल एनर्जी मुझे यहाँ पे फील हो रही है। अब डिटेल में आपकी जर्नी को एक्सप्लोर कर लेते हैं। 2023 में आप आपके पर्सन के साथ आगे बढ़ सकते हैं। 2023 में आप लोगों का रिश्ता कैसा रहेगा, क्या चेंजेस आ सकते हैं वो देख लेते हैं।
क्वीन ऑफ वॉन्ड, तो आप दोनों के बीच में स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन है, ये मुझे यहाँ पे फील हो रहा है। किंग ऑफ सोर्ड्स यानी आप लोगों को क्लैरिटी ज़रूर मिलेगी। हो सकता है कि एट प्रेजेंट आप जिनके बारे में सोच रहे हो उनको लेके आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो, या फिर उनके बिहेवियर की वजह से आप कंफ्यूज हो जाते हो और आपको नहीं समझ आता है कि वो आप में इंटरेस्टेड है भी कि नहीं, या फिर आगे करना क्या चाहिए इसका भी कन्फ्यूजन हो सकता है, आगे बढ़ना चाहिए नहीं बढ़ना चाहिए, ऐसी क्लैरिटी आपको एट प्रेजेंट नहीं है। वो 2023 में क्लैरिटी आ सकती है, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। ये एनर्जी मुझे आपके लिए फील हो रही है। आप जिनके बारे में सोच रहे हो उनके कम्युनिकेशन स्किल बहुत ज़्यादा इफेक्टिव और इम्प्रेसिव हो सकते हैं, जिससे शब्दों के जो जादूगर होते हैं वो एनर्जी मुझे उनके लिए फील हो रही है। या तो वो बोलने से रिलेटेड प्रोफेशन में रहने के चांसेस भी हो सकते हैं, इन्फ्लुएंसर, यूट्यूबर्स, या फिर बोलने से रिलेटेड उनका प्रोफेशन, या फिर वैसा प्रोफेशन ना हो लेकिन बोलना ही ऐसा हो कि जो इनसे बातें करता है वो इनकी बातों में खो जाता हो, इनसे इम्प्रेस हो जाता हो, ये एनर्जी मुझे इनके लिए फील हो रही है। टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड यहाँ पे आया है, तो मुझे ऐसा लगता है कि हेवी एनर्जी है आप लोगों के रिश्ते में, बहुत सारी चीज़ें हैं जो इस रिश्ते को आगे नहीं बढ़ने देती है और शायद उनका पास्ट या फिर आपका पास्ट भी रिस्पॉन्सिबल हो सकता है। आप लोगों ने अपने पास्ट में कुछ एक हेवी एनर्जी एक्सपीरियंस की है या फिर किसी हार्ट ब्रेक से आप लोग गुजरे हो, ये भी एनर्जी मुझे यहाँ पे फील हो रही है। और कहीं ना कहीं आपकी सोल उस इम्प्रेशन को अभी भी कैरी कर रही है। आपको ऐसे लगता है कि आप पूरी तरीके से ठीक हो गए हो, लेकिन आप लोग अंदर से पूरी तरीके से हील नहीं हुए हो और कहीं ना कहीं कुछ ब्लॉकेजेस आप लोग इस इक्वेशन में फ्यूचर में भी एक्सपेक्ट कर सकते हो, ऐसा भी मुझे यहाँ पे फील हो रहा है। ये नो कॉन्टैक्ट जोन को भी रिप्रेजेंट करता है, तो ये भी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि आप लोग एकदम से नो कॉन्टैक्ट जोन में चले जाओ या फिर कॉन्टैक्ट एकदम ख़त्म हो जाए और आपको ऐसे लगे कि आपने इनको खो दिया, ये भी पॉसिबिलिटीज़ यहाँ पे हो सकती है। कुछ कार्ड्स अपने आप निकल गए हैं तो वो ले लेते हैं। टू ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कंफ्यूजन को रिप्रेजेंट करता है, तो बहुत सारा कंफ्यूजन अगले साल भी बरकरार रहेगा। आपको क्लैरिटी तो मिलेगी लेकिन पूरी क्लैरिटी नहीं मिलेगी, कुछ चीज़ें जो है वो अब भी बाकी रहेंगी और उसमें उसको लेके आप कंफ्यूज रहोगे या फिर आपके पर्सन कंफ्यूज रह सकते हैं, ये मुझे यहाँ पे फील हो रहा है। या तो दोनों में से एक पर्सन कंफ्यूज रहेगा या फिर दोनों भी कंफ्यूज रह सकते हैं। जस्टिस का कार्ड बैलेंस एनर्जी को रिप्रेजेंट करता है, तो आप लोग अगर अपनी एनर्जीज को बैलेंस करते हो, आपके बिलीफ सिस्टम में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो इस रिश्ते को आगे बढ़ने से रोक रही है, शायद कुछ डिफरेंस हो सकता है, एज डिफरेंस या फिर कल्चरल डिफरेंस या फिर और कोई डिफरेंस ऐसा हो सकता है जिसकी वजह से आप लोग आगे नहीं बढ़ पा रहे हो। वहाँ पे आप लोग बैलेंस लाने की कोशिश करते हुए मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हो।
जस्टिस का कार्ड बैलेंस एनर्जी को रिप्रेजेंट करता है, तो वो बैलेंस आप आपके रिश्ते में लाते हुए मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हो। टेन ऑफ वॉन्ड का कार्ड यहाँ पे आया है, तो आपके रिश्ते में ना बहुत ज़्यादा स्ट्रेस तो रहेगा, यानी बहुत सारी चीज़ें रहेगी जो आपको सॉल्व करनी पड़ेगी। अगर एक चीज़ आप सॉल्व कर लेते हो तो आपको दूसरी कोई चीज़ या फिर दूसरा कोई चैलेंज फेस करना पड़ सकता है। एक के बाद एक चैलेंजेस आपको फेस करने पड़ सकते हैं और आपके पार्टनर खुद भी बैक स्टेप लेने के चांसेस भी मुझे यहाँ पे लग रहे हैं। वैसा कुछ मुझे यहाँ पे आप लोगों के लिए फील हो रहा है। आप लोगों के लिए इस रिश्ते में आगे बढ़ना आसान काम बिल्कुल भी नहीं रहेगा और जो सच्चा प्यार होता है उसे हासिल करना ऐसे भी आसान नहीं होता है। हम लोग मूवीज़ में भी देखते हैं कि सच्चे प्यार को हासिल करने के लिए कितने सारे एफर्ट्स डालने पड़ते हैं, कितने पापड़ बेलने पड़ते हैं। वैसा ही कुछ मुझे यहाँ पे आप लोगों के लिए फील हो रहा है। बॉटम ऑफ द डेक में एस ऑफ वॉन्ड का कार्ड आया है, तो ओवरऑल आपके पूरे रिश्ते का सफ़र मैं यहाँ पे एक्सपीरियंस कर सकती हूँ। यानी कई बार ऑन एंड ऑफ वाली सिचुएशन या फिर कॉन्टैक्ट से चले जाना, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस फील करना, प्रेशर फील करना, ये आप लोगों के रिश्ते की एनर्जी मुझे यहाँ पे फील हो रही है। कई बार आपको भी ऐसे लग सकता है कि आप अकेले ही एफर्ट्स डाल रहे हो, आप इनिशिएट कर रहे हो, आपके पर्सन वैसा आपको रिस्पॉन्स नहीं दे रहे हैं या फिर कोल्ड रिस्पॉन्स दे रहे हो। ये सारी चीज़ें आप एक्सपीरियंस भी कर सकते हो। आप उनके साथ स्टक भी फील करोगे, ऐसा भी मुझे यहाँ पे फील हो रहा है। स्टक एनर्जी यानी ना तो इनका थॉट आप रिमूव कर पाएंगे, ना ही आप आगे बढ़ पाएंगे। इनके साथ आगे बढ़ना भी आपके लिए मुश्किल है और इनको भुला देना और भी ज़्यादा मुश्किल आप लोगों के लिए रहेगा। ऐसी एनर्जी मुझे आप लोगों के लिए फील हो रही है। आप लोगों के लिए जो फाइनल आउटकम है उसके लिए बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी यहाँ पे आई है। एट ऑफ वॉन्ड और थ्री ऑफ कप्स वाली ये एनर्जी है, यानी सेलिब्रेशन वाली एनर्जी है। तो मुझे ऐसे लगता है कि आप लोग एक दूसरे को हासिल कर लोगे या फिर अपने जितने भी ऑब्स्टेकल्स है उसे आप लोग ओवरकम कर सकते हो अगर आप लोग ट्राई करते हो तो, कोशिशें करते हो तो। ये एनर्जी मुझे यहाँ पे फील हो रही है। थ्री ऑफ कप्स की एनर्जी थर्ड पार्टी इन्फ्लुएंस को भी रिप्रेजेंट करती है। आप दोनों के अलावा इस रिश्ते को कुछ एक थर्ड फैक्टर है जो इन्फ्लुएंस कर रहा है। ये उनका कमिटमेंट हो सकता है या फिर उनका फैमिली हो सकता है या फिर उनका करियर भी हो सकता है, वो भी आपके रिश्ते को इन्फ्लुएंस करता है। लेकिन आपको वहाँ पे जीत मिल सकती है क्योंकि ये सेलिब्रेशन का कार्ड है, ऐसा मुझे यहाँ पे आप लोगों के लिए फील हो रहा है। तो 2023 में you will find a way out, आप आगे बढ़ने के रास्ते ढूंढ लोगे और उनकी तरफ आप लोग आगे कदम बढ़ाते हुए मुझे यहाँ पे फील हो रहे हो और शायद आप लोग उनके साथ रिलेशनशिप में भी आ जाओगे। ऐसी भी एनर्जी मुझे आप लोगों के लिए फील हो रही है, लेकिन सफ़र बहुत ज़्यादा मुश्किल रहने वाला है, ये भी मैं आप लोगों को समझा दूँ।
तो group 1 के लिए इतना ही। अगर ये रीडिंग आप लोगों को अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए, और मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बनिए। अगर आप लोग पर्सनल रीडिंग में इंटरेस्टेड हो तो इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। डिस्क्रिप्शन में जो नंबर दिया गया है उसी के ज़रिए आप लोगों ने बुकिंग करना है। कमेंट सेक्शन में अगर आपको कोई भी मेरी फ़ोटो के साथ भी नंबर शेयर कर रहा है तो वहाँ पे आप लोगों ने ध्यान देना है, वो फ्रॉड हो सकते हैं, आपको नुकसान पहुँचा सकते हैं, इसका ध्यान आप लोगों ने रखना है। मैं किसी को भी रीडिंग के लिए अप्रोच नहीं करती हूँ, उल्टा मेरे यहाँ रीडिंग के लिए वेटिंग पीरियड चलता है, ये आप लोगों ने ध्यान में रखना है। तो अगर आप लोग पेशेंस के साथ वेट कर सकते हो तो ही आप लोग अपने सेशंस को बुक कीजिए। इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, उसी के ज़रिए आप लोग बुकिंग कीजिए, फ्रॉड से बचिए। हेलो group 2, तो आइए देखते हैं कि आपके लिए 2023 क्या चेंजेस लेके आने वाला है। आप लोगों ने group 2 को चुना है, इसका मतलब आप लोग लाइफ में बिल्कुल अकेले हो, single हो, ना तो आपको किसी के ऊपर क्रश है, ना आप किसी के बारे में सोच रहे हो, ना ही आप लोग relationship में हो। तो ऐसी सिचुएशन में आप लोग आपके Love life में क्या चेंजेस एक्सपेक्ट कर सकते हो? क्या आप लोग आने वाले साल में अकेले ही रहोगे या फिर आपको किसी का साथ मिलेगा, और अगर मिलने वाला है तो वो कैसा रहेगा, ये सारी चीज़ों के डिटेल्स आज हम लोग कवर करने वाले हैं। तो आप लोगों ने जो नंबर चुना है उसे मैं साइड में रख देती हूँ और आप लोगों की रीडिंग को स्टार्ट करती हूँ। आप लोगों के लिए जो फर्स्ट कार्ड है वो देख लेते हैं। सेवन ऑफ वाटर का कार्ड यहाँ पे आया है, जो डिससेटिस्फैक्शन वाली एनर्जी को रिप्रेजेंट करता है, लोनलीनेस को रिप्रेजेंट करता है। तो मुझे ऐसे लगता है कि आपका सर्च जो है वो शुरू है, आप ढूंढ रहे हो, तलाश रहे हो, लेकिन आपकी तलाश अब भी जारी है। वो एनर्जी मुझे यहाँ पे फील हो रही है। कुछ लोगों के लिए ये 2023 में तलाश जारी रहने के चांसेस भी मुझे यहाँ पे फील हो रहे हैं। टेन ऑफ एयर का कार्ड यहाँ पे आया है, जो एंड ऑफ डिफ़िकल्ट सिचुएशन को रिप्रेजेंट करता है, यानी आप लोगों का अकेलापन आने वाले साल में दूर हो सकता है। अगर आप लोग क्लेंजिंग करते हो तो आने वाला साल जो है वो अवेकनिंग के लिए, क्लेंजिंग के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकता है। तो अगर आप लोग कोशिशें करते हो, अगर आप लोग इनर वर्क करते हो, यानी अपनी एनर्जीज़ को बैलेंस करते हो, डिवाइन एनर्जी के साथ कनेक्ट होते हो, कुछ एक चैरिटेबल वर्क करते हो, तो आप लोगों की एनर्जीज बैलेंस हो सकती है और जो ब्लॉकेजेस है आपके Love life में जिसकी वजह से आप अकेले हो, उसे आप लोग ओवरकम करते हुए मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हो। जो थर्ड कार्ड है वो ड्रीमर का कार्ड है, यानी टोटली एक न्यू बिगिनिंग आपके लिए 2023 लेके आ सकता है, एक टोटली नया पर्सन आपके लाइफ में आ सकता है। ये एनर्जी भी मुझे यहाँ पे फील हो रही है।
ड्रीमर की एनर्जी बहुत ज़्यादा बिंदास एनर्जी होती है, तो आप लोग आने वाले साल में ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग बिल्कुल भी नहीं करोगे, पॉजिटिव रहने की कोशिश आप लोग करोगे और एक बेहतर पर्सन आपके लाइफ में आने के चांसेस मुझे यहाँ पे फील हो रहे हैं। लेकिन ये उन्हीं के साथ होगा जिनको बिलीफ है, जिनको खुद के ऊपर यकीन है, यूनिवर्स के ऊपर यकीन है, ये उन्हीं के साथ होगा। जो खुद को डाउट करते हैं, क्वेश्चन करते हैं और बहुत ज़्यादा नेगेटिव है, ये उनके साथ नहीं हो सकता है। जो आपके लिए फोर्थ कार्ड है वो फोर ऑफ वाटर का कार्ड है। तो मुझे ऐसे लग रहा है कि कोई एक अपॉर्चुनिटी आप लोगों ने मिस की है और जिसकी वजह से आप लोग, आप लोगों के दिल में अभी भी रिग्रेट है। ये एनर्जी मुझे यहाँ पे आप लोगों के लिए फील हो रही है। आपका सबकॉन्शियस माइंड उस रिग्रेट को अभी भी कैरी कर रहा है, वहाँ पे आप लोगों का ध्यान जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप लोगों ने जो कैरी किया है वो आप लोगों का इमोशनल बैगेज अगर आप लोग क्लियर करते हो तो आप लोगों के लाइफ में डिफ़िकल्ट सिचुएशन भी एंड हो सकती है और एक नए पर्सन की एंट्री भी हो सकती है जिसकी एनर्जी बहुत ज़्यादा प्लेफुल और इंटरेस्टिंग रह सकती है। ऐसा मुझे यहाँ पे आप लोगों के लिए फील हो रहा है। अब आप लोगों के टैरो कार्ड्स क्या कह रहे हैं वो देख लेते हैं। तो ग्रुप टू आपके लाइफ में एक नया पर्सन तो आने वाला है, लेकिन वो कैसा रहेगा और आप लोगों का बॉन्ड कैसा रहेगा वो भी देख लेते हैं। अभी तो आप लोग बहुत ज़्यादा हारा हुआ महसूस कर रहे हो, उदास फील कर रहे हो, आप लोगों ने शायद उम्मीद ही छोड़ दी हो, ये भी पॉसिबिलिटी हो सकती है। वो जो पर्सन है वो बहुत ज़्यादा हेल्पिंग नेचर का रहेगा, बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक रहेगा, बहुत ज़्यादा स्टेबल और ग्राउंडेड रहेगा, पोलाइट रहेगा, वेल मैनर्ड रहेगा। और मुझे एक चीज़ ये भी समझ में आ रही है कि शायद वो फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा सिक्योर और स्टेबल रह सकता है। हीरोफेंट का कार्ड मैरिज को रिप्रेजेंट करता है, तो मुझे ऐसे लगता है कि आने वाला साल आप लोगों के लिए रिलेशनशिप नहीं, आप लोगों के लिए मैरिज लेके आ रहा है। शायद आप लोग कंपैटिबल पार्टनर ही ढूंढ रहे हो, मैरिज के लिए सूटेबल मैच ढूंढ रहे हो, वो मिलने के चांसेस मुझे आने वाले साल में लग रहे हैं। वो एक ऐसा पर्सन रहेगा जिसकी फैमिली बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल या फिर रिलीजियस हो सकती है। जो भी धर्म है इन लोगों का, ये उसे फॉलो करते हैं, रिलीजियस हो सकते हैं या फिर या फिर ये लोग स्पिरिचुअल रह सकते हैं, यानी अच्छे काम करने वाले, लॉ ऑफ कर्मा में यकीन रखने वाले, डिवाइन एनर्जी में यकीन रखने वाले, आस्था इनमें रहेगी, ऐसा मुझे यहाँ पे इनके लिए फील हो रहा है। ये एक ऐसे फैमिली बैकग्राउंड से रहेगा जिन्होंने अपने समाज में नाम और इज्जत कमाई हो, रिस्पेक्टेबल पोजीशन पे वो हो, ऐसी एनर्जी मुझे उनके लिए फील हो रही है। थर्ड कार्ड जो है वो डेथ का कार्ड है। आने वाले साल में आपके लाइफ के कुछ चैप्टर्स एंड हो जाएंगे और कुछ नए चैप्टर्स की शुरुआत मुझे यहाँ पे आप लोगों के लिए फील हो रही है। ट्रांसफॉर्मेशन का भी ये कार्ड है, यानी आप लोगों का बिलीफ सिस्टम चेंज हो सकता है या फिर आप लोगों का फिजिकल अपीयरेंस चेंज हो सकता है या फिर ये वो पर्सन की एनर्जी भी हो सकती है जो आपके लाइफ में आने वाला है।
टेम्परेंस का कार्ड यहाँ पे आया है तो थोड़ा सा वेट कराने के बाद ये फ्यूचर स्पाउस आपके लाइफ में आ सकता है और शायद आप लोगों के पेशेंस जब जवाब दे जाएंगे तब ये आने के चांसेस मुझे यहाँ पे लग रहे हैं। मून का कार्ड यानी आप लोगों के ऊपर किसी नेगेटिव एनर्जी का असर भी मुझे यहाँ पे फील हो रहा है, तो आप लोगों ने ध्यान रखना है कि अपने फ्यूचर प्लान्स या फिर अपनी खुशियों को ज़्यादा सोशल मीडिया पे नहीं डालना है। आप लोग जाने अनजाने में ईविल आई को अट्रैक्ट कर रहे हो, वो आप लोगों ने ध्यान रखना है। आपका कोई अपना ही अपना बन के आपके लिए नेगेटिव वाइब स्प्रेड कर रहा है तो आप लोगों ने अलर्ट रहना है। और आपके लाइफ में जो पर्सन आएगा वो बहुत ज़्यादा क्रिएटिव माइंड का रहेगा, बहुत ज़्यादा रोमांटिक रहेगा, थोड़ा सा इंट्रोवर्ट और शाय एनर्जी भी उनकी हो सकती है, यानी ओपन अप होने में उनको थोड़ा सा टाइम लगे, ये भी एनर्जी मुझे यहाँ पे फील हो रही है। आप लोगों की मीटिंग जो है वो सोशल मीडिया के ज़रिए या फिर मैरिज ऐप्स के ज़रिए या फिर नेटवर्किंग के ज़रिए होने के चांसेस मुझे यहाँ पे फील हो रहे हैं। बॉटम ऑफ द डेक में जो कार्ड है वो नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, यानी आप और आपकी फैमिली बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गए हो, बहुत ज़्यादा चिंताएँ आप लोगों को परेशान कर रही है, लेकिन आप लोगों की चिंताएँ आने वाले समय में दूर हो सकती है, तो आप लोगों ने धैर्य बनाए रखना है, धीरज से काम लेना है और कुछ एक चैरिटेबल वर्क से आप लोगों ने जुड़ना है, सो that आप लोगों को आपके मन लायक साथी मिल जाए और आप लोग जो चाह रहे हो अपने लाइफ में वो आप लोगों को मिल जाए, ये मुझे यहाँ पे फील हो रहा है। वो पर्सन जो है वो बहुत ज़्यादा रोमांटिक तो रहेगा, लेकिन थोड़ा सा शॉर्ट टेम्पर्ड रहने के चांसेस भी मुझे यहाँ पे फील हो रहे हैं। उनके जो ऑक्यूपेशन है वो इंजीनियरिंग, मैनेजमेंट से रिलेटेड या फिर बोलने से रिलेटेड उनके ऑक्यूपेशन रहने के चांसेस मुझे यहाँ पे फील हो रहे हैं। आप लोगों का बॉन्ड ग्रो तो होगा, लेकिन यहाँ पे थोड़ी सी शाय और इंट्रोवर्ट एनर्जी रहेगी, यानी आप लोग इंटेंसली एक दूसरे के लिए बहुत ज़्यादा फील तो करोगे, लेकिन शायद उतना एक्सप्रेस नहीं कर पाओगे या फिर एक्सप्रेस करने के लिए थोड़ा सा टाइम आप लोग लगा सकते हो। ये ओवरऑल एनर्जी मुझे यहाँ पे आप लोगों के लिए फील हो रही है। तो ग्रुप टू, आप लोगों के शादी के चांसेस मुझे आने वाले साल में लग रहे हैं, जिसके लिए आप बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हो, वो होता हुआ मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन ये अपने आप नहीं होगा, आप लोगों को कुछ रेमेडीज़ करना पड़ सकता है, चैरिटेबल वर्क या फिर डिवाइन एनर्जी के साथ कनेक्शन बना के रखना पड़ सकता है, उसके बाद ये चेंजेस आपके लाइफ में आ सकते हैं। आप लोगों के लिए गाइडेंस क्या है वो देख लेते हैं। देयर इज़ समथिंग बेटर का कार्ड यहाँ पे आया है, यानी आप जो सोच रहे हो उतना बुरा भी आप लोगों के साथ नहीं होने वाला है, आप लोगों के साथ बहुत कुछ अच्छा हो सकता है। अपने बिलीफ सिस्टम को चेक कीजिए, अगर आप बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग कर रहे हो तो वहाँ पे आप लोगों ने ध्यान देना है। आप जो सोचते हो अगर आप लोगों को कुछ डर परेशान करते हैं, ऐसा तो नहीं हो जाएगा, वैसा तो नहीं हो जाएगा, तो वही हो सकता है। हमारा जो माइंड होता है वो मैग्नेट के जैसे होता है, जो हम सोचते हैं एक दिन वही हमारी रियलिटी बन जाती है। तो आप लोग क्या सोच रहे हो, ये इस पर आप लोगों का ध्यान जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप लोगों ने अपने एफर्ट्स भी थोड़े से बढ़ाने हैं। जब आप आपकी कोशिशें और थोड़ी बढ़ा दोगे तब आपको कंपैटिबल पार्टनर मिल सकता है। ये एनर्जी मुझे यहाँ पे आप लोगों के लिए फील हो रही है। बॉटम ऑफ द डेक में जो कार्ड है वो बिग हैप्पी चेंजेस का कार्ड है, तो बहुत सारे हैप्पी चेंजेस आप लोगों की वेट कर रहे हैं। बस थोड़ा सा और सब्र कर लीजिए, बहुत जल्दी ये सब होने वाला है। ऐसी ही एनर्जी मुझे यहाँ पे आप लोगों के लिए फील हो रही है। तो ग्रुप टू के लिए इतना ही। आप लोग अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में जानना चाहते हो तो आप लोग Personalized Reading को बुक कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मैंने दी है। डिस्क्रिप्शन में जो नंबर दिया है सिर्फ उसी के ज़रिए आप लोगों ने अपनी बुकिंग्स को करना है। कमेंट सेक्शन में आप लोगों को कोई अप्रोच कर रहा है तो वो फ्रॉड हो सकते हैं, उससे आप लोगों ने बचना है। मैं किसी को भी अप्रोच नहीं करती हूँ Reading के लिए, उल्टा मेरे यहाँ Reading के लिए वेटिंग पीरियड रहता है, ये आप लोगों ने ध्यान में रखना है। और अगर आप लोग पेशेंस के साथ वेट कर सकते हो तो ही आप लोगों ने अपने रीडिंग्स को बुक करना है। हेलो ग्रुप थ्री, तो आइए देखते हैं तो आने वाला साल आपके Love life में क्या चेंजेस लेके आने वाला है। आप लोगों ने ग्रुप थ्री को चुना है, इसका मतलब ये है कि ऑलरेडी आप लोग relationship में हो या फिर आप लोग married हो। तो आप लोगों का करंट पोजीशन क्या है और फ्यूचर में आप लोग क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो, ये डिटेल में आज हम लोग देखने वाले हैं। आप लोगों ने जो कार्ड्स चुने हैं उसी के ज़रिए हम लोग आप लोगों की Reading को स्टार्ट करने वाले हैं। तो आप लोगों के लिए जो फर्स्ट कार्ड है वो एट ऑफ वाटर का कार्ड है, यानी आप लोग अपने relationship में खुश नहीं हो या फिर अगर आप लोग married हो तो वहाँ पे आप लोग खुश नहीं हो। आप लोगों को ऐसा लगता है कि ये शादी से आप लोगों ने बाहर निकलना चाहिए और कुछ मीनिंगफुल रिश्तों को ढूंढना चाहिए। ये आप लोगों के सबकॉन्शियस माइंड की डिज़ायर मुझे यहाँ पे फील हो रही है। आप लोग अपने रिश्ते में खुश तो बिल्कुल भी नहीं हो, कुछ एक एम्प्टीनेस आप लोग एक्सपीरियंस कर रहे हो, एक खालीपन आप लोग एक्सपीरियंस कर रहे हो। ये एनर्जी मुझे यहाँ पे आप लोगों के लिए फील हो रही है। टू ऑफ अर्थ का कार्ड यहाँ पे आया है, तो ये बैलेंस एनर्जी को रिप्रेजेंट करता है, यानी आप लोग अपने रिश्ते में बैलेंस लाने की कोशिश तो करते हो लेकिन समहाउ आप लोग मैनेज कर रहे हो, ऐसा मुझे यहाँ पे आप लोगों के लिए फील हो रहा है। एक दूसरे के अकॉर्डिंग जीने की आप लोग कोशिश तो करते हो लेकिन कहीं ना कहीं ये करने में आपको कुछ दिक्कतें जा रही है या फिर एक स्ट्रेसफुल वाली एनर्जी भी आप लोग एक्सपीरियंस कर रहे हो, ऐसा मुझे यहाँ पे आप लोगों के लिए फील हो रहा है। तो आप लोगों के married लाइफ में या फिर आप लोगों के relationship में कुछ तो तनाव है, आप लोगों को एक दूसरे के साथ बैलेंस बना के रखने में कुछ तो दिक्कतें जारी है, ये आप लोगों का करंट पोजीशन मुझे यहाँ पे फील हो रहा है।
आप लोगों के लिए जो थर्ड कार्ड है वो ईगो का कार्ड है, तो मुझे ऐसे लग रहा है कि शायद आप लोगों की ईगो क्लैश हो रही है या फिर आप लोगों को ऐसे लगता है कि मैं ही क्यों एफर्ट्स डालूँ, मैं ही क्यों झुकूँ। कुछ एक नेगेटिव एनर्जी आप लोगों के रिश्ते के इर्द गिर्द मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। शायद आप लोगों को कुछ डर या फिर कुछ इनसिक्योरिटीज़ अपने रिश्ते को लेके परेशान कर रही हो, ये भी पॉसिबिलिटीज़ मुझे यहाँ पे फील हो रही है। शायद अगर आप लोग रिलेशनशिप में हो तो कमिटमेंट चाह रहे हो और वो नहीं मिलने के वजह से थोड़े से इनसिक्योर हो रहे हो, ये भी पॉसिबिलिटीज़ हो सकती है। और अगर आप लोग married हो तो कुछ एक क्लैशेस वाली एनर्जी या फिर ईगो टकराने वाली एनर्जी मुझे यहाँ पे आप लोगों के लिए फील हो रही है। आप लोगों के लिए जो आखिरी कार्ड है वो नाइट ऑफ अर्थ का कार्ड है। तो मुझे ऐसे लगता है कि आप लोगों को एक लॉयल, डेडिकेटेड और काइंड हार्टेड पर्सन चाहिए जो शायद आपके करंट पार्टनर में ये चीज़ें मिसिंग रहने के चांसेस भी मुझे यहाँ पर फील हो रहे हैं। आप लोगों के लिए मैं यही कहूँगी कि शायद आपके पार्टनर में कुछ चेंजेस आएंगे और आप जो चेंजेस चाह रहे हो या तो आपके पार्टनर में ही आ जाएंगे या फिर ऐसी क्वालिटीज़ वाला पार्टनर आप लोगों को फ्यूचर में मिल सकता है जिसकी वजह से आप लोग पीसफुल रहते हुए भी मुझे यहाँ पे फील हो रहे हो। अब आप लोगों के टैरो कार्ड्स क्या कह रहे हैं वो देख लेते हैं। आप लोगों के लिए जो फर्स्ट कार्ड है वो क्वीन ऑफ वॉन्ड का कार्ड है, जो सेकंड कार्ड है वो थ्री ऑफ वॉन्ड का कार्ड है। तो मुझे ऐसे लगता है कि आप एक वार्म हार्टेड पर्सन हो, आप आप बहुत ही ज़्यादा इंटेंसली प्यार करते हो, आप बहुत अच्छे लवर भी हो, ये भी एनर्जी मुझे यहाँ पे फील हो रही है। और आपको इमोशनल स्टेबिलिटी चाहिए जो आपके मैरिज में या फिर आपके रिलेशनशिप में नहीं है, ऐसा मुझे यहाँ पे फील हो रहा है। और स्टेबिलिटी लाने की कोशिश आप आने वाले साल में करते हुए मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हो। सिक्स ऑफ पेंटाकल्स का कार्ड यहाँ पे आया है, तो हो सकता है कि आपके एक्सपेक्टेशन से बढ़ चढ़ के आपके रिलेशनशिप में चेंजेस आए या फिर आपके मैरिज में चेंजेस आए, ये सारी पॉसिबिलिटीज़ मुझे यहाँ पे फील हो रहे हैं। पेज ऑफ कप्स का कार्ड यहाँ पे आया है, आपके लाइफ में कोई एक प्रपोजल या फिर प्यार ऐड हो सकता है, ये एनर्जी मुझे यहाँ पे फील हो रही है। कई बार पर्सन तो सेम ही रहता है लेकिन वो इतना ज़्यादा ट्रांसफॉर्म हो जाता है कि आपको वो एक नया पर्सन लगता है, तो वो भी चांसेस यहाँ पे हो सकते हैं। तो कुछ लोगों के लिए उनका करंट पार्टनर ही बहुत सारे चेंजेस खुद में लाके उनको अप्रोच कर सकता है या फिर वो प्यार दे सकता है, अफेक्शन दे सकता है जो आप चाह रहे हो। और कुछ लोगों के लिए ये टोटली नया पर्सन ऐड होने के चांसेस मुझे यहाँ पे लग रहे हैं।
जो भी है आप लोगों की relationship या फिर आपकी Love life फ्यूचर में इम्प्रूव होते हुए भी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। आप लोगों के लिए जो फोर्थ कार्ड है वो टावर का कार्ड है, तो मुझे ऐसे लगता है कि कुछ एक अनएक्सपेक्टेड चीज़ें या फिर कुछ एक चीज़ों को, स्ट्रेसफुल वाली चीज़ों को आप लोग आने वाले समय में डील कर सकते हो, या फिर कुछ एक शफलिंग हो सकता है जो आपके ओवरऑल ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो, ये भी पॉसिबिलिटीज़ मुझे यहाँ पे फील हो रही है। शायद आप लोगों के लिए जो लोग सही नहीं है, आपके मेंटल पीस के लिए या फिर आपके ओवरऑल ग्रोथ के लिए जो लोग सही नहीं है उनसे आप लोग दूर जाने का डिसीजन ले सकते हो, ये भी एनर्जी मुझे यहाँ पे फील हो रही है। लेकिन ये आपका जो डिसीजन है ये आपके ओवरऑल ग्रोथ के लिए सही ही रहेगा, ऐसा मुझे यहाँ पे आप लोगों के लिए फील हो रहा है। जो सिक्स्थ कार्ड है वो सिक्स ऑफ वॉन्ड का कार्ड है, तो विक्ट्री वाला ये कार्ड है, लेकिन विक्ट्री आफ्टर हार्डशिप का ये कार्ड है। तो मुझे ऐसे लगता है कि आप लोग जो चाह रहे हो उसे हासिल कर लोगे। आपके दिमाग में अगर ऐसा है कि आप आपकी करंट लाइफ को या फिर आपकी मैरिज को और बेहतर पोजीशन पे ले जाना चाहते हो, हारमोनियस अपने रिश्ते को बनाना चाहते हो, तो वैसा होगा। और अगर आप इसके अलावा और कोई पर्सन को लाइफ में अट्रैक्ट करना चाहते हो तो वैसा होगा। तो आप लोग अपने अपने दिल को टटोलिए, जो आपकी विश है उसे आप लोग मुश्किलों के बाद पूरे करते हुए मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हो। यानी आप जो चाह रहे हो आपके Love life में चेंजेस आए वो आपके लाइफ में आएंगे, लेकिन वो सफ़र आप लोगों के लिए थोड़ा सा मुश्किल रह सकता है और उसके पहले कुछ एक हेवी एनर्जी से आप लोग एक्सपीरियंस कर सकते हो, ये मुझे यहाँ पे आप लोगों के लिए फील हो रहा है। तो ग्रुप थ्री आप लोगों के लिए यही आंसर है कि आपका दिल जानता है कि आपको क्या चाहिए और उसे हासिल करने के लिए क्या करना पड़ सकता है, ये भी आपका दिल जानता है। आपका दिल जो आपको कह रहा है वो आप लोगों ने करना है, अपने इनर कॉलिंग की आप लोगों ने सुनना है और वही आपके लिए सही रहेगा। ये गाइडेंस मुझे यहाँ पे आप लोगों के लिए मिल रहा है। आपको ऑलरेडी पता चल गया है कि यहाँ पे क्या हो सकता है, बस उसका एक्सेप्टेंस नहीं आ पा रहा है, वो एक्सेप्टेंस फ्यूचर में आता हुआ मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब आप लोगों के लिए गाइडेंस क्या है वो देख लेते हैं। मुझे ऐसे लग रहा है कि आप शायद अकेले इस सिचुएशन को मैनेज नहीं कर पाओगे, आपको किसी और की हेल्प लेना पड़ सकता है और उनकी हेल्प के बाद आप लोगों का रिश्ता या फिर आप लोगों का मैरिज बेहतर पोजीशन पे जा सकता है। काउंसलिंग भी ये हो सकती है, या फिर आप लोग साइकिक लोग यानी टैरो कार्ड रीडर्स, एस्ट्रोलॉजर्स की भी हेल्प ले सकते हो। उनकी हेल्प के बाद आप लोगों का जो करंट रिश्ता है वहाँ पे आप लोगों को इम्प्रूवमेंट मिल सकता है।
मेडिटेशन ब्रिंग्स आंसर्स का भी कार्ड यहाँ पे आया है और एबेंडेंस का भी कार्ड यहाँ पे आया है। तो मुझे ऐसे लगता है कि आप लोगों की रिश्ते में आप एक बहुत अच्छी पोजीशन पे जा सकते हो, लेकिन वहाँ पे जाने के लिए आप लोगों को अपनी एनर्जीज़ को बैलेंस करना पड़ेगा, मेडिटेशन करके अपने मन को शांत करना पड़ेगा। अगर कुछ इनसिक्योरिटीज़ या डर परेशान कर रहे हैं तो उसको ओवरकम करना पड़ेगा और किसी की हेल्प भी आप लोगों को लेना पड़ सकता है। उसके बाद आप लोगों का करंट पोजीशन या फिर आप लोगों का जो करंट रिश्ता है वहाँ पे आप लोग इम्प्रूवमेंट एक्सपेक्ट कर सकते हो, जो कि होके रहेगा। ये एनर्जी मुझे यहाँ पे आप लोगों के लिए फील हो रही है। तो ग्रुप थ्री के लिए इतना ही। अगर आप लोग अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में जानना चाहते हो तो आप लोग Personalized Reading को बुक कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में जो नंबर दिया है उसी के ज़रिए आप लोगों ने अपनी बुकिंग्स को करना है, या फिर इस वीडियो के दौरान जो नंबर आप लोगों को मिल रहा है उसी के ज़रिए आप लोगों ने अपनी बुकिंग को करना है। इसके अलावा कोई भी नंबर से आप लोगों ने अपनी बुकिंग्स को नहीं करना है। कमेंट सेक्शन में अगर आप लोगों को मेरी फ़ोटो के साथ कोई अप्रोच कर रहा है तो वहाँ पर भी आप लोगों ने ध्यान देना है, वो फ्रॉड हो सकते हैं, आप लोगों ने उससे बचना है। मैं किसी को भी खुद होके Reading के लिए अप्रोच नहीं करती हूँ, उल्टा मेरे यहाँ Reading के लिए वेटिंग पीरियड रहता है, तो अगर आप लोग पेशेंस के साथ वेट कर सकते हो तो ही आप लोगों ने अपनी Reading को बुक करना है। तो ये था मेरा एनालिसिस तीनों ग्रुप के लिए। आशा करती हूँ मेरी वीडियो आप लोगों को इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव लगी हो और आप आपकी लाइफ से इसे रेजोनेट भी कर पाए हो। आज की मुलाकात बस इतनी, फिर मिलेंगे इसी चैनल पर। Till then bye and take care.